Hello FRIENDS, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel पर। आज के video में हम बात करने वाले हैं MSW Driver engine stick के लिए General Knowledge के क्वेश्चनों की चर्चा करेंगे। हमारे सिलेबस में General Knowledge के क्वेश्चनों का टॉपिक दिया हुआ है, तो हमारे 10 या 15 से के बीच में क्वेश्चन आने की संभावना है। तो आज का हमारा सबसे पहला प्रश्न है दोस्तों, आपको हर प्रश्न के लिए 5 सेकंड का समय दिया जाएगा। आप लाइव चैट में कमेंट करके उसका सही आंसर बताना आपको क्या होगा। आज का हमारा पहला प्रश्न है, 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना किसने की थी? इसका पहला ऑप्शन है सर सैयद अहमद खान, दूसरा अहमद है ऑप्शन है मोहम्मद इकबाल, तीसरा ऑप्शन है ए एम जिन्ना, चौथा ऑप्शन है नवाब सलीमुल्लाह खान में नवाब आगा खान। आपको लाइव चैट में कमेंट करके इसका सही आंसर बताना है क्या होगा। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन 4, नवाब सलीमुल्लाह खान और नवाब आगा खान ने 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है हमारा, 1920 ईस्वी में कांग्रेस ने असहयोग प्रस्ताव कहां पर पारित किया था? इसका पहला ऑप्शन है अमृतसर, दूसरा ऑप्शन है नागपुर, तीसरा ऑप्शन है अहमदाबाद, चौथा ऑप्शन है कलकत्ता। आपको लाइव चैट में कमेंट करके इसका सही आंसर बताना है क्या होगा। इसका सही आंसर है ऑप्शन 2 नागपुर। 1920 में कांग्रेस ने असहयोग प्रस्ताव को नागपुर अधिवेशन में पारित किया था। अगला प्रश्न है हमारा, 1929 में के कांग्रेस लाहौर अधिवेशन में कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? लाहौर अधिवेशन के समय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? इसका पहला ऑप्शन है महात्मा गांधी, दूसरा ऑप्शन है मोतीलाल नेहरू, तीसरा ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू, चौथा ऑप्शन है सरदार पटेल। आपको लाइव चैट में कमेंट करके इसका सही आंसर बताना है क्या होगा। इसका सही आंसर है ऑप्शन 3, जवाहरलाल नेहरू है वो लाहौर अधिवेशन के समय कांग्रेस के अध्यक्ष थे। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन उन्नीस सौ उनचालीस में भारत प्रजामंडल के अध्यक्ष थे? पहला ऑप्शन है जेपी नारायण, दूसरा ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू, तीसरा ऑप्शन है माणिक्यलाल वर्मा, चौथा ऑप्शन है वल्लभ भाई पटेल। आपको कमेंट करके इसका सही आंसर बताना है क्या होगा।
इसका सही आंसर है ऑप्शन दो, जवाहरलाल नेहरू है वो उन्नीस सौ उनचालीस में भारत प्रजामंडल के अध्यक्ष थे। अगला प्रश्न है हमारा, गांधी जी ने व्यक्तिगत सत्याग्रह कब प्रारंभ किया था? इसका पहला ऑप्शन है उन्नीस सौ उनचालीस, दूसरा ऑप्शन है उन्नीस सौ चालीस, तीसरा ऑप्शन है उन्नीस सौ इकतीस, चौथा ऑप्शन है उन्नीस सौ बयालीस। आपको लाइव चैट में कमेंट करके इसका सही आंसर बताना है क्या होगा। इसका सही आंसर है ऑप्शन दो, उन्नीस सौ चालीस में गांधी जी ने व्यक्तिगत सत्याग्रह प्रारंभ किया था। अगला प्रश्न है हमारा, अगला प्रश्न है हमारा, विटामिन का कार्य है। पहला ऑप्शन है इसमें ऊर्जा प्रदान करना, दूसरा ऑप्शन है जैव उत्प्रेरक रूप में, तीसरा ऑप्शन है ए व बी दोनों, चौथा ऑप्शन है उक्त कोई नहीं। तो आपको बताना विटामिन का कार्य क्या होता है। इसका सही आंसर है ऑप्शन दो, जैव उत्प्रेरक का के रूप में विटामिन का कार्य किया जाता है। अगला प्रश्न है हमारा, निम्न में से कौन सा विटामिन न तो जल में घुलनशील है और न ही वसा में? पहला ऑप्शन है इसका विटामिन के, दूसरा ऑप्शन है विटामिन एच, तीसरा ऑप्शन है विटामिन ए, चौथा ऑप्शन है विटामिन बी कॉम्प्लेक्स। आपको लाइव चैट में कमेंट करके इसका सही आंसर बताना है क्या होगा। इसका सही आंसर है ऑप्शन दो, विटामिन एच है वो न तो जल में घुलनशील है और न ही वसा में घुलनशील है। अगला प्रश्न है हमारा, हमारे शरीर में बनने वाला विटामिन है। पहला ऑप्शन है विटामिन ए, दूसरा ऑप्शन है विटामिन ई, तीसरा ऑप्शन है विटामिन डी, चौथा ऑप्शन है विटामिन सी। आपको लाइव चैट में कमेंट करके इसका सही आंसर बताना है क्या होगा। इसका सही आंसर है ऑप्शन तीन, विटामिन डी है वो हमारे शरीर में बनने वाला विटामिन है। अगला प्रश्न है हमारा, विटामिन बी वन का कार्य है। पहला ऑप्शन है कार्बोहाइड्रेट का उपापचय, दूसरा ऑप्शन है भूख बढ़ाना, तीसरा ऑप्शन है हृदय तंत्रिकाओं तथा पेशियों का कार्य करना, चौथा ऑप्शन है उक्त सभी। आपको इसका सही आंसर बताना है क्या होगा। इसका सही आंसर है ऑप्शन चार, विटामिन बी का ये तीनों प्रकार के कार्य विटामिन बी द्वारा किए जाते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, विटामिन बी वन के अभाव में रोग होता है? पहला ऑप्शन है रतौंधी, दूसरा ऑप्शन है राइबोफ्लेविनोसिस, तीसरा ऑप्शन है बेरी बेरी, चौथा ऑप्शन है पेलाग्रा। आपको लाइव चैट में कमेंट करके इसका सही आंसर बताना है क्या होगा। इसका सही आंसर है ऑप्शन तीन, बेरी बेरी रोग है वो विटामिन बी वन की अभाव के कारण होता है। अगला प्रश्न है हमारा, विटामिन बी टू द्वारा प्राप्त होता है। पहला ऑप्शन है इसमें हरी पत्तेदार सब्जियों से, दूसरा ऑप्शन है साबुत अनाज से, तीसरा ऑप्शन है अंडे से, चौथा ऑप्शन है उक्त सभी से। आपको इसका सही आंसर बताना है क्या होगा। इसका सही आंसर है ऑप्शन चार, विटामिन बी से हमें हरी पत्तियों से प्राप्त होता है, साबुत अनाज से और अंडे से हमें विटामिन बी प्राप्त होता है। अगला प्रश्न है हमारा, प्रसिद्ध कश्मीर घाटी स्थित है। पहला ऑप्शन है मान हिमालय एवं पीर पंजाल श्रेणी के बीच, दूसरा ऑप्शन है लघु हिमालय और शिवालिक के बीच, तीसरा ऑप्शन है चिनाब घाटी में, चौथा ऑप्शन है जोजिला एवं कारगिल के बीच। आपको इसका सही आंसर बताना है क्या होगा। इसका सही आंसर है ऑप्शन एक, महान हिमालय एवं पीर पंजाल श्रेणी के बीच में कश्मीर घाटी स्थित है। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अगला प्रश्न है हमारा, निम्न में से कौन सा एक पर्वत नहीं है? पहला ऑप्शन है इसमें महाबलेश्वर, दूसरा ऑप्शन है कालूसुबी, तीसरा ऑप्शन है सलहेर, चौथा ऑप्शन है गरसोपा। आपको इसका सही आंसर बताना है क्या होगा। इसका सही आंसर है ऑप्शन चार, गरसोपा है वो पर्वत नहीं है, गरसोपा एक जलप्रपात है। अगला प्रश्न है हमारा, भारत की वास्तविक प्राचीनतम मोड़दार पर्वत श्रेणी है। पहला ऑप्शन है हिमालय, दूसरा ऑप्शन है सतपुड़ा, तीसरा ऑप्शन है नीलगिरी, चौथा ऑप्शन है अरावली। इसका सही आंसर बताना है आपको क्या होगा। इसका सही आंसर है ऑप्शन चार, अरावली है वो भारत की प्राचीनतम मोड़दार पर्वत श्रेणी है। अगला प्रश्न है हमारा, महादेव पहाड़ियाँ अभिन्न अंग है। पहला ऑप्शन है सतपुड़ा का, दूसरा ऑप्शन है पश्चिमी घाट का, तीसरा ऑप्शन है पूर्वी घाट का, चौथा ऑप्शन है विंध्या का विंध्य का। इसका सही आंसर बताना आपको क्या होगा। इसका सही आंसर है ऑप्शन एक, महादेव पहाड़ियाँ वो सतपुड़ा का अभिन्न अंग है। अगला प्रश्न है हमारा, निम्न में से कौन से दो पर्वत लगभग समांतर है? पहला ऑप्शन है अरावली और विंध्याचल, दूसरा ऑप्शन है सतपुड़ा और अरावली, तीसरा ऑप्शन है विंध्याचल और सतपुड़ा, चौथा ऑप्शन है सतपुड़ा और महादेव। आपको इसका सही आंसर बताना है क्या होगा।
इसका सही आंसर है ऑप्शन तीन, विंध्याचल और सतपुड़ा है वो दोनों पर्वत लगभग समांतर है। अगला प्रश्न है हमारा, कांग्रेस के किस अधिवेशन में वे कब पूर्ण स्वराज का लक्ष्य घोषित हुआ? इसका पहला ऑप्शन है कांग्रेस नागपुर अधिवेशन 1920 में, दूसरा ऑप्शन है सूरत अधिवेशन 1907 में, तीसरा ऑप्शन है लखनऊ अधिवेशन 1916 में, चौथा ऑप्शन है लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में। आपको इसका सही आंसर बताना है क्या होगा। इसका सही आंसर है ऑप्शन चार, लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में पूर्ण स्वराज का लक्ष्य रखा गया। अगला प्रश्न है हमारा, किस अधिवेशन में और कब कांग्रेस दो गुटों में विभक्त हो गई? पहला ऑप्शन है सूरत अधिवेशन 1907 में, दूसरा ऑप्शन है लखनऊ अधिवेशन 1916 में, तीसरा ऑप्शन है नागपुर अधिवेशन 1920 में, चौथा ऑप्शन है कलकत्ता अधिवेशन 1924 में। इसका सही आंसर है ऑप्शन एक, सूरत अधिवेशन 1907 में कांग्रेस गरम दल और नरम दल में बंट गई थी। अगला प्रश्न है हमारा, कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष कौन था? अंग्रेज अध्यक्ष कौन था? इसका पहला ऑप्शन है डफरीन, दूसरा ऑप्शन है जॉर्ज एंड्रूल, तीसरा ऑप्शन है ए ओ ह्यूम, चौथा ऑप्शन है विलियम वेडनबर्ग। इसका सही आंसर है ऑप्शन दो, जॉर्ज एंड्रूल है वो कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष थे। अगला प्रश्न है हमारा, बंगाल विभाजन के लिए उत्तरदायी कौन था? इसका पहला ऑप्शन है लॉर्ड कर्जन, दूसरा ऑप्शन है लॉर्ड क्लाइव, तीसरा ऑप्शन है लॉर्ड लिटन, चौथा ऑप्शन है लॉर्ड एल्गिन। इसका सही आंसर है ऑप्शन एक, लॉर्ड कर्जन है वो बंगाल विभाजन के लिए उत्तरदायी था। अगला प्रश्न है हमारा, जलियांवाला बाग नरसंहार कब हुआ था? पहला ऑप्शन है तेरह अप्रैल 1917, दूसरा ऑप्शन है तेरह अप्रैल 1919, तीसरा ऑप्शन है तेरह अप्रैल 1920, चौथा ऑप्शन है उक्त कोई नहीं। इसका सही आंसर बताना है आपको क्या होगा। इसका सही आंसर है ऑप्शन दो, तेरह अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग नरसंहार हुआ था। अगला प्रश्न है हमारा, जलियांवाला बाग नरसंहार के लिए उत्तरदायी कौन था? इसका पहला ऑप्शन है जनरल डायर, दूसरा ऑप्शन है लॉर्ड कर्जन, तीसरा ऑप्शन है लॉर्ड कैनिंग, चौथा ऑप्शन है लॉर्ड क्लाइव। इसका सही आंसर बताना आपको क्या है। इसका सही आंसर है ऑप्शन एक, जनरल डायर है वो जलियांवाला बाग के लिए उत्तरदायी है। उसी ने ही वहाँ पे इकट्ठी भीड़ को गोलियां चलाने के लिए आदेश दिया था अंग्रेज सेना को। अगला प्रश्न है हमारा, विद्युत बल्बों में भरी जाने वाली गैस है। पहला ऑप्शन है हीलियम, दूसरा ऑप्शन है आर्गन, चौथा तीसरा ऑप्शन है नाइट्रोजन, चौथा ऑप्शन है उक्त कोई नहीं। इसका सही आंसर बताना आपको क्या होगा। इसका सही आंसर है ऑप्शन दो, आर्गन है वो विद्युत बल्बों में भरी जाने वाली गैस है। अगला प्रश्न है हमारा, स्फुरदीप्त बल्बों में प्रयुक्त गैस है। पहला ऑप्शन है आर्गन, दूसरा ऑप्शन है हीलियम, तीसरा ऑप्शन है नियॉन, चौथा ऑप्शन है क्रिप्टॉन। इसका सही आंसर है ऑप्शन तीन, नियॉन है वो प्रयोग की जाती है। अगला प्रश्न है हमारा, निम्न में से कौन सा पदार्थ जैव अविक्रमणीय है? पहला ऑप्शन है डिटर्जेंट, दूसरा ऑप्शन है प्लास्टिक, तीसरा ऑप्शन है साबुन, चौथा ऑप्शन है उक्त सभी। इसका सही आंसर बताना आपको क्या होगा। इसका सही आंसर है ऑप्शन तीन, साबुन। अगला प्रश्न है हमारा, कठोर जल में कपड़े धोने हेतु उपयुक्त पदार्थ है। पहला ऑप्शन है साबुन, दूसरा ऑप्शन है अपमार्जक, तीसरा ऑप्शन है कपड़े धोने का सोडा, चौथा ऑप्शन है उक्त सभी। इसका सही आंसर बताना आपको क्या होगा। इसका सही आंसर है ऑप्शन दो, अपमार्जक है वो कठोर जल में कपड़े धोने के लिए उपयुक्त पदार्थ है। अगला प्रश्न है हमारा, प्राकृतिक रबड़ प्राप्त किया जाता है। पहला ऑप्शन है लेटेक्स से, दूसरा ऑप्शन है लाख से, तीसरा ऑप्शन है सिनकोना से, चौथा ऑप्शन है उक्त कोई नहीं। इसका सही आंसर है ऑप्शन एक, लेटेक्स नाम के पेड़ से प्राकृतिक रबड़ को प्राप्त किया जाता है। अगला प्रश्न है हमारा, निम्न में से कृत्रिम रेशा है। पहला ऑप्शन है नायलॉन, दूसरा ऑप्शन है रियोन, तीसरा ऑप्शन है प्लास्टिक पॉलिस्टर, चौथा ऑप्शन है उक्त सभी। इसका सही आंसर बताना आपको क्या होगा। इसका सही आंसर है ऑप्शन चार, उपरोक्त सभी। कृत्रिम रेशे में नायलॉन, रियोन और पॉलिस्टर का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है हमारा, दोस्तों आज की क्लास इतनी होगी, कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम है जिसके कारण से आज की क्लास सही नहीं हो पा रही है, इसलिए माफ़ी चाहता हूँ। नेक्स्ट वीडियो में हम सही से पढ़ेंगे। धन्यवाद दोस्तों।